studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों जैसा कि आप सब जानते हैं, भारत में समय-समय पर Controversies होती रहती हैं, लेकिन जब भी लोकसभा चुनाव का वक्त आता है, आपने देखा होगा ऐसे ऐसे Controversy सामने आते हैं जो शायद आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। 2014 का जब लोकसभा का चुनाव आया था, मुझे याद है कांग्रेस पार्टी के जो लीडर हैं मणिशंकर अय्यर, उनकी तरफ से बयान दे दिया गया कि नरेंद्र मोदी इस देश के प्रधानमंत्री बन ही नहीं सकते, हाँ उनको चाय बेचना है तो वो आकर जरूर बेच सकते हैं, ऐसा बयान दिया गया था। 2019 में खुद sam pitroda ने एक बयान दिया था, 1984 का जो सिख रायट है उसको लेकर हुआ तो हुआ, I am sure आपको वो भी याद होगा। लेकिन अभी 2024 के इलेक्शन में sam pitroda ji again Congress party के ही लीडर हैं, उनकी तरफ से ऐसे ऐसे बयान आ रहे हैं कि खुद कांग्रेस पार्टी को उससे बैकआउट करना पड़ रहा है। यहां पर क्या हुआ है कि वो एक इंटरव्यू के दौरान एक बयान दे दिए कि भारत के अंदर जो ईस्टर्न साइड में जो लोग रहते हैं, जो नॉर्थ ईस्ट ईस्टर्न साइड में रहते हैं, दे लुक लाइक चाइनीज। अब आपको पता ही होगा कि इस समस्या को टैकल करने के लिए कितना कोशिश किया जाता है। कोई भी जागरूक नागरिक, आपको पता ही है, इस समस्या को हमेशा से टैकल करने की कोशिश करता है, क्योंकि आपने देखा होगा कई बार ऐसा व्याख्या हुआ है कि नॉर्थ ईस्ट से हमारे जो भाई बहन हैं जब वो आते हैं, अ, दिल्ली में, आसपास के इलाकों में, कई बार उनको ये समस्या फेस करनी पड़ती है। लेकिन आप देखिए यहां पर sam pitroda खुद ही इस चीज को कह रहे हैं कि Indians in the east look like Chinese and south look like Africans. तो आप सोच सकते हो कि इसको लेकर कितना बड़ा रिपरकशन हो सकता है। बहुत शॉकिंग था, मैं, मुझे भी बिलीव नहीं हो रहा था कि ऐसा एक जिम्मेदार नागरिक कैसे कह सकता है। और इसी को लेकर थोड़ा हम समझेंगे कि एग्जैक्टली हुआ क्या यहाँ पर। और sam pitroda का जो कुछ बयान है, अ, पिछले कुछ समय से, वो भी मैं आपको बताऊंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आप सबको ये भी बता दूं, आप में से जो भी लोग UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हैं, आप हमारा जो नया GS Foundation का बैच है आज से स्टार्ट हो रहा है, वो ज्वाइन कर सकते हैं हमारे वेबसाइट ऐप पर जाकर, या फिर कमेंट सेक्शन में लिंक है और यूज कर सकते हैं कोड ANKITLIVE। ये कोड इस्तेमाल करके आप किसी भी बैच, किसी भी कोर्स में study iq के मैक्सिमम डिस्काउंट ले पाएंगे। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको भी आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। देखिए अभी जस्ट कुछ दिन पहले की बात है, हमने वीडियो भी बनाया था और इनहेरिटेंस टैक्स को लेकर sam pitroda का बयान आया था। अभी वो वाला जो रिमार्क है वो सही से सेटल भी नहीं हुआ, उसको कांग्रेस पार्टी डिफेंड करती रह गई। उसके पहले ही यहां पर एक और नया बयान दे दिया गया है जिसको लेकर अगेन कांग्रेस पार्टी को डिफेंड करना पड़ रहा है और जो बीजेपी है वो लगातार कांग्रेस पर अटैक कर रही है। यहां पर पिट्रोडा साहब ने कह दिया, और ध्यान रखिएगा sam pitroda वो व्यक्ति हैं जो राहुल गांधी जी के काफी करीबी हैं, मतलब एक मेंटर के तौर पर माने जाते हैं। तो उन्होंने यहां पर कह दिया People in India's East look like Chinese and those in the South like Africans. मतलब नॉर्थ ईस्ट और इस वाले इलाके में जो लोग रहते हैं भारत के अंदर वो चाइनीज जैसे दिखते हैं, कैसे कोई ये बात कह सकता है। और यहां पर साउथ में जो लोग रहते हैं वो अफ्रीकन्स दिखते हैं। देखिए यहां पर कोई चाइनीज या अफ्रीकन को गलत बोलना का ऐसा नहीं है, लेकिन एक तरह से आप कहीं ना कहीं जो स्किन टोन है उसके ऊपर प्रहार करने की कोशिश कर रहे हो। मतलब देखो, आप अपना जो बयान दे रहे हो, आपका हो सकता है इंटेंशन कुछ और हो, लेकिन जब आप बोलते हैं ना कोई चीज, शब्दें बहुत ज्यादा मायने रखती हैं, किस शब्द का आप इस्तेमाल कर रहे हो। और ये समस्या तो हमारे नॉर्थ ईस्ट में मुझे पता है, मेरे बहुत सारे फ्रेंड्स हैं वहां पर ये समस्या, ये लोग का कहना है कि देखिए जब भी हम आते हैं दिल्ली आसपास के इलाके में इस साइड, तो हमें इस प्रॉब्लम को फेस करना पड़ता है। तो ये चीज अगर एक लीडर कहेगा तो ऑब्वियस सी बात है ये काफी ज्यादा दुर्भाग्यपूर्ण है, ऐसा नहीं होना चाहिए। और इसीलिए यहां पर आप देख पाएंगे नॉर्थ ईस्ट के जो चीफ मिनिस्टर हैं, जैसे आसाम के चीफ मिनिस्टर, मणिपुर के चीफ मिनिस्टर, तुरंत तुरंत उन लोगों का यहां पर बयान आया। उन्होंने कहा कि कांग्रेस पार्टी को माफी मांगनी चाहिए और कांग्रेस पार्टी मणिपुर के अंदर, क्योंकि मणिपुर में आपको पता है पिछले एक साल से काफी ज्यादा हिंसा हमने वहां पर देखी है, तो जो चीफ मिनिस्टर है बीरेन सिंह, उन्होंने तो ये तक कह दिया कि कांग्रेस पार्टी जिम्मेदार है, यहां पर रिलीजियस ग्राउंड पर कोई भी चीजों को डिवाइड करने की बात होती है तो कांग्रेस पार्टी उसमें होती है। और कहीं ना कहीं मणिपुर में भी यहां पर जो बड़ी हिंसा हुई है उसमें भी आग लगाने का काम कांग्रेस पार्टी ने किया है। खैर, क्वेश्चन अब यहां पर यह आपके मन में लगातार आ रहा होगा कि आखिरकार sam pitroda ने ऐसा क्यों कहा और हुआ क्या है एग्जैक्टली। देखो क्या होता है ना कि जब भी इस तरह की कंट्रोवर्सीज होगी, आप अक्सर देखना कहीं ना कहीं इंटरव्यूज में इस तरह के बयान दे दिए जाते हैं। तो देखो sam pitroda इस समय भारत में तो है नहीं, वो बैठे हुए हैं विदेश के अंदर, वहां से वो इंटरव्यू दे देते हैं, मुसीबत यहां पर हो जाती है कांग्रेस पार्टी को। तो यहां पर उन्होंने एक इंटरव्यू दिया द स्टेट्समैन, ठीक है, वहां का जो डेली है अखबार है, वहां पर उन्होंने इंटरव्यू दे दिया उनको। और ऑब्वियस सी बात है इंटरव्यू में बहुत सारे सवाल पूछे जाते हैं कि अभी तक पिछले कितने वर्षों से आज़ादी के बाद कांग्रेस पार्टी ने क्या किया, फिर अभी पिछले दस साल से आप सत्ता में नहीं हो, कैसा माहौल चल रहा है। तो इसी को लेकर देखिए उन्होंने क्या कहा, उन्होंने कहा कि पिछले पचहत्तर साल, मतलब आज़ादी से लेकर पचहत्तर साल तक दो हज़ार चौदह तक जो देश है वो काफी हैप्पी एनवायरनमेंट में था, लोग हंसी खुशी रहते थे, थोड़े बहुत इंसिडेंट्स लड़ाई झगड़े के हो जाते थे, लेकिन लोग हंसी खुशी एक साथ रहते थे, ऐसा उनका कहना था। फिर उसके साथ साथ उन्होंने ये भी बताया भारत इतना डाइवर्स कंट्री है, कितना डाइवर्स, और इसी में उन्होंने इसका एग्जाम्पल ले लिया। उन्होंने कहा वी कुड होल्ड टुगेदर, मतलब कांग्रेस पार्टी देश को इकट्ठा रख सकी, इतनी डाइवर्स कंट्री को इकट्ठा रख सकी। और डाइवर्स का एग्जाम्पल उन्होंने दे दिया जहां पर लोग ईस्ट के अंदर चाइनीज जैसे दिखते हैं, वेस्ट के अंदर मतलब गुजरात महाराष्ट्र इस साइड लोग अरब जैसे दिखते हैं, और नॉर्थ के साइड लोग व्हाइट जैसे दिखते हैं, व्हाइट स्किन टोन के, और साउथ में लोग अफ्रीका के जैसे दिखते हैं। आप सोच सकते हो, ये उन्होंने एग्जाम्पल दे दिया। देखिए उनका हो सकता है कि इंटेंशन ऐसा होगा ये बोलने का कि देश जो है वो इतना डाइवर्स होने के बावजूद भी, लोगों के अलग-अलग विचार होने के बावजूद भी लोग एक साथ रहते हैं, वो एक इंटेंशन ठीक है। लेकिन जब आप एग्जाम्पल दे रहे हो ना इस तरह के, तो डेफिनेटली ये बहुत गलत है, ऐसा होना ही नहीं चाहिए। आपके मन में इस तरह के एग्जाम्पल आ ही नहीं सकते। और देखिए उन्होंने ये भी कहा it doesn't matter we are all brothers and sister. और उन्होंने साथ ही साथ ये भी बोल दिया people of India respect different religions, लैंग्वेजेस, फूड, कस्टम, लोगों की अलग अलग चॉइस हैं, पसंद हैं। That's the India that I believe in, where everybody has a place and everybody compromises a little bit. तो देश के अंदर आपको पता है थोड़ा बहुत आपको कॉम्प्रोमाइज करना पड़ता है, कई बार आप खुश रहते हो, निराश रहते हो, तो ये सब चलता रहता है, लेकिन देश एक है, चलता रहना चाहिए। लेकिन कहीं ना कहीं डेफिनेटली I am sure आप किसी भी पार्टी को सपोर्ट करते हो नहीं करते हो, डजेंट मैटर, लेकिन ये जो बयान था डेफिनेटली वो सही नहीं था। और इसी की वजह से यहाँ पर आप देख पाओगे जो बीजेपी है वो लगातार कांग्रेस पार्टी की तरफ अटैक करने लग गई। यहाँ पर हिमंत बिस्वा शर्मा जो कि आसाम के चीफ मिनिस्टर हैं, उन्होंने कहा सैम भाई I am from the north east and I look like an Indian, मैं कोई चाइनीज जैसा नहीं दिखता हूं। We are all we are a diverse country, हम अलग अलग प्रकार के दिख सकते हैं, हमारे देश के बारे में थोड़ा तो समझ लो। फिर इसके अलावा आपको पता है कंगना रानावत ये भी अभी इलेक्शन लड़ रही हैं बीजेपी की तरफ से, उन्होंने भी इसको लेकर कह दिया। और जैसे ही ये बयान काफी ज्यादा फैला उसके बाद क्या था कि प्रधानमंत्री मोदी जी, आपको पता है इस समय इलेक्शन चल रहा है तो रैलीज में है, तो तेलंगाना के अंदर यहां पर उन्होंने sam pitroda के बयान का खंडन किया। और देखिए उन्होंने क्या कहा है, यहां पर उन्होंने कहा I got to know that there is uncle in America, मतलब वो sam pitroda की बात कर रहे थे, who is the philosophical guide of Shahzada. तो बेसिकली वो कहना चाह रहे थे राहुल गांधी के फिलोसॉफिकल, फिलोसॉफिकल गाइड माने जाते हैं, एक थर्ड एम्पायर की तरह हैं, मतलब कि जब भी राहुल गांधी को कोई एडवाइस लेना होता है तो वो उनसे एडवाइस ले लेते हैं। लेकिन जो उनका बयान आया है वो कहीं ना कहीं जो स्किन कलर है उसके बेसिस पर यह बयान दिया गया है, जो कि गलत है। I understand, और इसीलिए देखिए पीएम मोदी का कहना है कि देखिए जब द्रौपदी मुर्मू उनको डिफीट करने का एक ही कारण था because of her skin colour, ऐसा पीएम मोदी ने अपने रैली में बोल दिया। मतलब बीजेपी पूरी तरह से यहां पर कांग्रेस के ऊपर अटैक कर रही है। और देखिए आप देख पाओगे यहां पर जो जयराम रमेश ही हैं उनको डिफेंड करना पड़ रहा है, और उन्होंने भी इस चीज को कहा कि sam pitroda का ये जो, अ, पॉडकास्ट था वो बहुत, अ, अ, अनफॉर्चुनेट था, अनएक्सेप्टेबल है। कांग्रेस पार्टी खुद इस चीज को मान रही है कि ये बिल्कुल भी एक्सेप्टेबल नहीं है। इंडियन नेशनल कांग्रेस कंप्लीटली इस चीज से डिसएसोसिएट करती है। लेकिन देखिए प्रॉब्लम क्या है ना कि ये पहली बार नहीं हो रहा है। इनफैक्ट मैं आपको चार पांच एग्जांपल बताता हूं। sam pitroda का रिसेंट टाइम्स में अगर आप देखोगे ऐसे ऐसे बयान आए हैं। एक तो इनहेरिटेंस टैक्स को लेकर, वेल्थ डिस्ट्रीब्यूशन को लेकर काफी डिबेट हुआ है पिछले एक दो हफ्ते से, मैंने भी कई वीडियोस बनाए, आपने देखा होगा। तो इनहेरिटेंस टैक्स को लेकर उन्होंने अमेरिका का एग्जाम्पल ले लिया कि अमेरिका में भी जो लोग हैं उनको जब भी उनको वेल्थ मिलता है अपने पिता से, माँ से, जो भी कोई पैसा उनको मिलता है उनके पिता माँ के जाने के बाद, तो उसमें से कुछ हिस्सा अमेरिका की सरकार को चला जाता है। तो वो कुछ एग्जाम्पल दे रहे थे और इसको लेकर Controversy हो गई। अभी ये तो बस एक दो हफ्ते पहले की बात है। फिर इसके अलावा राम मंदिर का जो इनॉग्रेशन हो रहा था उसमें भी उन्होंने बयान दे दिया। उन्होंने कह दिया temples would not address India's pressing issues such as unemployment, inflation, education. तो टेम्पल बनाने से इस तरह की समस्या खत्म नहीं होगी। देखो ये बात ठीक है, चलो आप टेम्पल बनाओगे तो अनएम्प्लॉयमेंट, इन्फ्लेशन, एजुकेशन, हेल्थ वो नहीं होगा, लेकिन आपको समझना है कि आप भारत में रहते हो, यहां पर ज्यादातर लोग धार्मिक हैं, लोगों की आस्था जुड़ी हुई है, तो टेम्पल्स भी जरूरी हैं कहीं ना कहीं उनके लिए। और जो हेल्थ सेंटर्स हैं, हॉस्पिटल्स हैं, स्कूल्स हैं, वो भी इंपॉर्टेंट है। तो सब साथ लेकर चल सकते हैं। आप लोगों की जो भावनाएं हैं उसको समझकर अगर आप देखोगे तो आपको हर एक चीज़ इंपॉर्टेंट लगेगी। फिर 1984 एंटी सिख राइट, जो आपको पता है 2019 में मैंने आपको बताया, उनका एक बयान आया था इसको लेकर, हुआ तो हुआ। तो काफ़ी लोग शौक थे कि कैसे इतने बड़े राइट को वो हुआ तो हुआ करके आ, कमेंट कर सकते हैं। फिर पुलवामा अटैक के दौरान भी देखिए उन्होंने क्या कह दिया कि जो हमारी एयरफोर्स है, जो आर्मी है, क्या उनके पास इतनी क्षमता है कि हम इस तरह के स्ट्राइक्स को कंडक्ट कर सकते हैं। तो काफ़ी बड़ा Controversy ये क्रिएट हुआ था। और इनफैक्ट एक और Controversy हुआ था उसके पहले, बेसिकली उन्होंने संविधान में जो रोल है आ, उसमें ये कह दिया कि संविधान बनाने में जवाहरलाल नेहरू जी का ज़्यादा रोल था इन कंपैरिजन टू अंबेडकर जी। तो ऑब्वियस सी बात है, इसको लेकर भी Controversy होनी थी। तो यही सब हो रहा है दोस्तों, आपका क्या सोचना है इसको लेकर? तो अभी जस्ट इसके बारे में काफ़ी ज़्यादा खबरें फैल रही थी, मैंने सोचा आपको इसको लेकर क्लैरिफाई कर दूं, बता दूं एग्जैक्टली हुआ क्या है। आप क्या सोचते हो मुझे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो, क्योंकि हम स्किन टोन और उसकी बात कर रहे थे, तो जो कलर है ह्यूमन स्किन का वो वो किस चीज़ से प्रोड्यूस होता है आपको बताना है इन चार ऑप्शन में से। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी बैच चाहते हैं, चाहे ऑफलाइन बैच हो ऑनलाइन हो, you can simply use this code ANKITLIVE to get maximum discount. And I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
Study I Q I S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।